क्या आपने कभी सोचा है कि पानी की बूंदों का शेप हमेशा गोल ही क्यों होता है? कपड़े धोने के लिए हम डिटर्जेंट या गर्म पानी का इस्तेमाल क्यों करते हैं? और ये इंसेक्ट पानी पर इतनी आसानी से चल कैसे पाते हैं? इन सब का कारण है Surface tension. और आज इस क्लास में हम लोग Surface tension के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं DAV GURU। चलिए जल्दी से क्लास को शुरू करते हैं। इस क्लास में मेनली हम लोग तीन चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले Surface tension होता क्या है, उसके बाद Surface tension का एसआई यूनिट क्या होता है, और कुछ एग्जांपल्स देखेंगे जिससे कि Surface tension को समझना हमारे लिए आसान होगा। तो चलिए सबसे पहले टॉपिक को स्टार्ट करते हैं जो कि है Surface tension. Surface tension होता क्या है, इस बात को ध्यान से समझिएगा। जब भी किसी लिक्विड को एक कंटेनर में रखा जाता है तो उसका फ्री सरफेस एक स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करने लगता है। वो कोशिश करता है कि किसी तरह अपने सरफेस एरिया को मिनिमम जितना कम हो सके उतना कम कर ले। इस बात को प्रैक्टिकली समझने के लिए आप एक कप या ग्लास ले लीजिए और उसको पूरा पानी से भर दीजिए। जब ये पूरा पानी से भर जाए उसके बाद धीरे धीरे इसमें थोड़ा और पानी डालिए। जब आप थोड़ा और पानी डालेंगे तो आप देखेंगे कि जो एक्चुअल ग्लास का लेवल था ना, उसके थोड़ा ऊपर तक पानी भर पा रहा है और पानी नीचे गिरता भी नहीं है। इसका रीजन है Surface tension. ऐसा इसीलिए हो रहा है क्योंकि पानी का जो सबसे ऊपर वाला लेयर था ना, वो एक मेम्ब्रेन की तरह, वो एक झिल्ली की तरह बिहेव करने लगता है, एक स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करने लगता है और वो पानी को नीचे गिरने से रोक देता है। ये प्रॉपर्टी हर लिक्विड में होता है और लिक्विड के इसी प्रॉपर्टी को Surface tension कहा जाता है। इसी Surface tension के कारण छोटे कीड़े और मच्छर आसानी से पानी के सरफेस पर चल पाते हैं। आपने देखा भी होगा कि मच्छर आसानी से पानी पर बैठ पाता है, ये डूबता भी नहीं है। इसको रोक के रखने वाला कौन है? इसको रोक के रखने वाला है पानी का सबसे ऊपर वाला लेयर, जो कि Surface tension के कारण एक झिल्ली की तरह बिहेव करने लगता है। यहाँ पर देखिए Surface tension का एक प्रॉपर डेफिनेशन दिया गया है, आप इसको एग्जाम में लिख सकते हैं। इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग Surface tension एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कि लिक्विड का सरफेस जब किसी गैस के साथ कॉन्टेक्ट में रहता है तो वो एक इलास्टिक शीट की तरह काम करने लगता है। जैसे कि इस बीकर में एक लिक्विड रखा गया है और ये लिक्विड एयर के कांटेक्ट में है जो कि एक गैस है। ऐसे कंडीशन में लिक्विड के टॉप लेयर का इलास्टिक शीट की तरह काम करने की प्रक्रिया को ही Surface tension कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, आप इसको याद कर लीजिएगा। Surface tension, इस टर्म का इस्तेमाल केवल तब किया जाता है जब कोई लिक्विड का सरफेस गैस के कांटेक्ट में हो, जैसे कि एयर हो गया। यहाँ पर भी वही था, एक लिक्विड का सरफेस गैस यानी कि एयर के कांटेक्ट में था, इसीलिए यहाँ पर हम लोग Surface tension टर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर यही प्रक्रिया दो लिक्विड्स के सरफेस के बीच में हो तो उसे Surface tension नहीं कहा जाता है, उसके लिए एक अलग टर्म है, उसका नाम है इंटरफेस टेंशन। जैसे कि दो लिक्विड मान लेते हैं वाटर और ऑयल, यहाँ पर वाटर है और यहाँ पर ऑयल है, इसके बीच में एक मेम्ब्रेन बन जाता है, झिल्ली जैसा बन जाता है, जिसके वजह से दोनों अलग-अलग रहता है।
इस फेनोमेनन को हम लोग इंटरफेस टेंशन कहेंगे, Surface tension नहीं कहेंगे। एक इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पर दिया गया है कि वाटर का Surface tension बाकी के लिक्विड से अधिक होता है, लेकिन एक एक्सेप्शन भी है, लिक्विड मेटल्स जैसे कि मरकरी हो गया। मरकरी का Surface tension वाटर से भी अधिक होता है। अगर आप एक प्लेन सरफेस पर एक बूंद पानी डालेंगे तो वो कुछ इस तरीके से फैल जाएगा, लेकिन अगर एक बूंद मरकरी डालेंगे तो वो लगभग गोल हो जाएगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि मरकरी का Surface tension वाटर से अधिक होता है। मरकरी अपने सरफेस एरिया को वाटर से भी ज्यादा मिनिमाइज कर सकता है because of high surface tension. कुछ ऐसे फैक्टर्स है जो कि वाटर के Surface tension को अफेक्ट करते हैं, जैसे कि अगर पानी में कोई दूसरा मॉलिक्यूल आकर मिल गया तो उसके कारण से पानी का Surface tension घट सकता है, लेकिन यहाँ पर भी सॉल्ट एक्सेप्शन है। सॉल्ट अगर हम लोग पानी में मिलाएंगे ना, जैसे कि NaCl, अगर हम लोग पानी में NaCl मिला देंगे तो पानी का Surface tension घटने के बजाय उल्टे बढ़ जाता है। इसके अलावा टेम्परेचर भी वाटर के Surface tension को अफेक्ट करता है। अगर हम लोग टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो वाटर का Surface tension कम हो जाता है। इन दोनों फैक्टर्स के अलावा इलेक्ट्रिकल कंडीशंस पर भी Surface tension डिपेंड करता है। लिक्विड और गैस के इंटरफेस पर प्रेजेंट इलेक्ट्रिकल चार्ज के वजह से Surface tension बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। Surface tension का ऐसा यूनिट न्यूटन पर मीटर होता है और अगर हम लोग CGS unit की बात करें तो डाइन्स पर सेंटीमीटर होता है। बट ये यूनिट आया कैसे वो हमें इसके डायमेंशन से पता चलेगा, that is force per unit length. लेकिन इसका ये डायमेंशन कैसे आया, चलिए इसको अच्छे से समझते हैं। Surface tension के कारण हर लिक्विड अपने आउटर मोस्ट लेयर को अंदर की तरफ खींचता है और इसको अंदर की तरफ खींचने के लिए वो एक फोर्स लगाता है। अगर लिक्विड के सरफेस के यूनिट लेंथ एल पर लगने वाला रिजल्टेंट फोर्स एफ है तो surface tension will be equal to F by L. इसीलिए Surface tension का डायमेंशन हो जाएगा फोर्स पर यूनिट लेंथ, वही यहाँ पर लिखा हुआ था फोर्स पर यूनिट लेंथ। अब चलिए एसआई यूनिट की बात कर लेते हैं। फोर्स का एसआई यूनिट होता है न्यूटन और लेंथ का एसआई यूनिट होता है मीटर, इसीलिए Surface tension का एसआई यूनिट हो जाएगा न्यूटन पर मीटर। सीजीएस सिस्टम के अकॉर्डिंग फोर्स का यूनिट होता है डाइन और लेंथ का यूनिट होता है सेंटीमीटर, इसीलिए Surface tension का सीजीएस यूनिट हो जाएगा डाइन पर सेंटीमीटर, वही यहाँ पर दिया गया था। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Surface tension एग्जाम्पल्स। हम लोग टोटल आठ एग्जाम्पल्स देखेंगे Surface tension का, जिससे कि आपको पता चलेगा कि Surface tension काम कैसे करता है और इसका हमारे लाइफ में क्या सिग्निफिकेंस है। सबसे पहले एग्जाम्पल को तो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जो इंसेक्ट होते हैं, जो छोटे-छोटे कीड़े होते हैं, वो पानी पर चल पाते हैं because of surface tension. Surface tension के कारण पानी का जो ऊपरी लेयर होता है एक मेम्ब्रेन की तरह काम करता है, एक झिल्ली की तरह काम करता है और मच्छर का, इंसेक्ट का उतना वेट नहीं होता है कि वो इस मेम्ब्रेन को पेनिट्रेट कर सके। इसी वजह से ये आसानी से पानी पर वॉक कर सकते हैं। इसी तरह से सुई भी पानी पर तैर सकती है। सुई का डेंसिटी पानी से कई गुना ज़्यादा होता है, फिर भी ये पानी पर तैर पाती है just because of surface tension. इसके लिए हमें धीरे से सुई को पानी के सरफेस पर रखना पड़ेगा, बहुत सावधानी से, ताकि सुई पानी के ऊपर के मेम्ब्रेन को पेनिट्रेट ना कर सके।
और अगर एक बार सुई तैरने लगा, उसके बाद अगर हम लोग इसको छू दिए तो ये फटाक से नीचे डूब जाएगा। तीसरा एग्जाम्पल है सोप्स एंड डिटर्जेंट्स। इनका इस्तेमाल हम लोग कपड़े धोने के लिए करते हैं और जब इनको पानी में मिलाया जाता है तो ये पानी के Surface tension को कम कर देते हैं। एक्चुअल में होता ये है कि वाटर के हाई Surface tension के कारण वाटर ड्रॉप्स कपड़ों के इन छोटे-छोटे छिद्रों में नहीं जा पाते हैं, जिस वजह से कपड़ा साफ नहीं हो पाता है। लेकिन जब पानी में सोप या डिटर्जेंट मिलाया जाता है तो वाटर ड्रॉप्स ब्रेक हो जाते हैं और वो आसानी से इन छोटे छिद्रों में जा पाते हैं, जिस वजह से कपड़ा आसानी से साफ हो पाता है। उसी तरह से गर्म पानी से कपड़े धोने पर भी कपड़ा आसानी से साफ हो जाता है, क्योंकि पानी को गर्म करने से पानी का Surface tension कम हो जाता है। लेकिन अगर हम लोग पानी में डिटर्जेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके वजह से Surface tension कम हो ही जाता है। अगर हम लोग हीटिंग करेंगे उसके बाद भी तो वो एक तरह से अननेसेसरी होगा। Surface tension की वजह से जॉन्डिस का भी टेस्ट किया जा सकता है, क्योंकि नॉर्मल यूरिन का Surface tension 66 dynes पर सेंटीमीटर होता है, लेकिन जॉन्डिस के केस में Surface tension घटकर 55 डाइन्स पर सेंटीमीटर हो जाता है। इस वजह से डॉक्टर आसानी से जॉन्डिस को रिकॉग्नाइज कर पाते हैं। अब चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। टेंट का जो कपड़ा होता है वो कुछ हद तक रेन प्रूफ होता है, उसके आर पार पानी नहीं जा सकता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि Surface tension के कारण वाटर का ड्रॉप्स बन जाता है और वाटर ड्रॉप्स टेंट के कपड़े में छोटे-छोटे जो पोर्स होते हैं उसको क्रॉस नहीं कर पाते हैं, इस वजह से पानी टेंट के कपड़े के आर पार नहीं जा पाता है। लेकिन अगर आप टेंट के कपड़े को अपनी उंगलियों से छू देते हैं तो पानी का Surface tension कम हो जाता है और पानी भीतर आने लगता है। रेन वाटर जब किसी वैक्सी सरफेस पर गिरता है तो वाटर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से स्ट्रांगली चिपक जाते हैं और वो वैक्सी सरफेस पर नहीं चिपक पाते हैं। इसी वजह से हमें लगभग स्फेरिकल शेप में पानी की बूंदें दिखाई देती है। इसी वजह से गाड़ियों के ऊपर वैक्सी पेंट लगाया जाता है ताकि पानी फैले ना, पानी बूंद बनकर एक जगह जमा हो जाए और उसको साफ करना आसान हो। सबसे अंतिम एग्जाम्पल है इंटरफेस टेंशन का, जो कि दो अलग-अलग लिक्विड्स के इंटरफेस पे लगने वाले Surface tension को कहते हैं। तेल और पानी को एक ही ग्लास में रखने पर दोनों सेपरेट हो जाते हैं और इनके इंटरफेस पर जो Surface tension लगता है उसी Surface tension को इंटरफेस टेंशन कहा जाता है। फाइनली हमने इन सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। आपकी क्लास के ऐसे और भी वीडियोस आपको एक PLAYLIST में मिल जाएंगे। उस PLAYLIST को ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।